Hello friends, welcome wireless IQ classes में। दोस्तों, आपको थंबनेल से पता हो गया होगा, आज मैं आपको यूपीएसआई का पूरा सिलेबस बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है ये आपके लिए। आपको मालूम होना चाहिए कि यूपीएसआई क्या-क्या पूछता है और क्या नहीं। दोस्तों, इसके लिए मैं आपको पहले बता दूं कि इसमें आपके 160 क्वेश्चन आते हैं, चार चालीस चालीस सबके डिवाइड किए जाते हैं चार सब्जेक्ट में। और दोस्तों, इसमें पूर्णांक कितने का होता है ओवरऑल 400 का, और टाइम कितना दिया जाता है 2 घंटे। जैसा कि इसमें देखिए पहले लिखा हुआ है सामान्य हिंदी, जो आपकी सामान्य हिंदी है वो 100 अंक की होती है। मूल विधि और संविधान, ये दोस्तों बहुत ही आपका अच्छा प्ले रोल करेगा, और ये कितने का है 100 अंक का। और जो आप जिसे बोलते हैं रीजनिंग अपने रियल भाषा में, वो 100 अंक की, और जिसे आप लोग गणित या मैथ बोलते हैं 100 अंक का, वो भी। तो ओवरऑल कितना हो गया 400 अंक का। प्रत्येक नंबर, प्रत्येक जो क्वेश्चन है वो 2.5 अंक का होता है और 40-40 से होते हैं, इसलिए प्रत्येक सब्जेक्ट 100-100 अंक के हो गए हैं। तो ठीक मैं आपको बता दूं पहला क्या है दोस्तों, इसका मैं बता दूं फॉर्म पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपका एग्ज़ाम वही 2 से 2.5 महीने के अंदर 100% हो जाएगा, क्योंकि इन्हों योगी सरकार को ज्वाइनिंग भी देनी है 2022 तक। तो ठीक है दोस्तों, फिर मैं आपको बता दूं समान हिंदी में कौन-कौन से टॉपिक हैं। हिंदी व अन्य भारतीय भाषाएं, दोस्तों ये अब हमेशा पूछा जाता है, हिंदी व अन्य भारतीय कैसे पूछेगा कि बताइए आप भ्रंश शैली क्या होती है, हिंदी में पूर्वी हिंदी की भाषा कौन सी है, जैसे अवधी पूर्वी हिंदी की होती है, तो इसी टाइप के पूछे जाते हैं। फिर हिंदी व्याकरण का मौलिक ज्ञान होना चाहिए। हिंदी वर्णमाला, वर्णमाला आपको आती है, छोटा बड़ा पूछता है, कंठोष्ठ कौन सा है, तो कंठ से कौन सी ध्वनियाँ बोली जाती हैं, सघोष अघोष, इसमें तद्भव तत्सम ये तो आपको पता होगा। पर्यायवाची विलोम शब्द ये भी आपने पढ़ा है। अनेकार्थी वाक्यांश के लिए एक शब्द, समान रूपी भिन्न भिन्नार्थक शब्द, अशुद्ध शुद्धों को शुद्ध वाक्य करना ये भी पता है। लिंग पता है, एक वचन और बहु जो वचन है एक वचन बहुवचन। कारक पूछता है, कर्ता ने कर्म को वाला कारक हो गया। सर्वनाम जो पता है आपको 6 प्रकार के होते हैं। विशेषण, क्रिया विशेषण वगैरह, क्रिया कौन कौन सी क्रिया हैं ये भी पता है आपको। काल, भविष्य काल, भूतकाल, वाच्य, अवयव, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, विराम चिन्ह जो पता है आपका ये वाला पूर्ण विराम होता है, ये प्रश्नवाचक, ये विराम चिन्ह होते हैं। मुहावरे, ऊँट के मुंह में जीरा, 9 2 11 होना, सब मुहावरे हैं। रस, रस भी आपको पता है। छंद, मुक्तक छंद, तो जो आपके अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, शब्दालंकार, अर्थालंकार, ये सारे टॉपिक आप लोग ने पढ़ चुके हैं। बहुत ही हिंदी इंग्लिश के मुकाबले थोड़ी सी ईजी हो जाती है, ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। आप पठित गद्यांश, ये भी आपका पूछा जाता है। प्रसिद्ध कवि, उनके लेखक, ये भी आपके दो से तीन नंबर रोल प्ले करेंगे। और इसमें सबसे ज़्यादा ये क्वेश्चन आपको बहुत ही महत्वपूर्ण, हिंदी भाषा में पुरस्कार, पुरस्कार से क्वेश्चन बहुत आते हैं, साहित्य अकादमी पुरस्कार वगैरह ये सब सारे। फिर अगला क्या आता है, सामान्य ज्ञान और मूल विधि और संविधान। मूल विधि में क्या है, भारतीय दंड विधान एवं दंड प्रक्रिया संहिता, महिलाओं, बच्चों, अनुसूचित जाति के सदस्य आदि को संरक्षित देने का मामला। इसमें दोस्तों आपके सारे आईपीसी वगैरह सब इसी में आते हैं मूल विधि में। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे दो क्वेश्चन मिलेंगे मिलेंगे। मानवाधिकार आयोग संरक्षण जो आपके 1993 में आया था, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। सूचना का अधिकार, आयकर अधिनियम, भ्रष्टाचार, आईटी अधिनियम, साइबर अपराध, जनहित याचिका महत्वपूर्ण, भूमि सुधार अधिग्रहण, ये इस कानून संबंधी मामले सब आते हैं मूल विधि में, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर अगला है खा नंबर इसी में, जो इसे बोलते हैं आप संविधान, ये तो आप लोगों सब लोगों ने पढ़ा है। केवल आपका एक ये न्यू टॉपिक आपका मिल जाता है मूल विधि का, इसे आप लोगों को थोड़ा अच्छा पढ़ना होगा। इसके दोस्तों मेरे हिसाब से सबसे अच्छे विवेक सर हैं जो एग्जाम्पल पे पढ़ाते हैं, उनसे आप पढ़िएगा, बहुत ही बेस्ट पढ़ाते हैं ये मूल विधि। इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ भी दे दूंगा मूल विधि की सारी, बिल्कुल फुल पीडीएफ। तो ठीक, अगला है संविधान। संविधान तो आपको पता है क्या क्या पूछा जाता है। संविधान का उद्देश्य, मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निदेशक तत्व, मूल कर्तव्य, संसदीय व्यवस्था, केंद्रीय और प्रशासन, सरकार का गठन एवं उनके अधिकार, कानून बनाने का अधिकार, स्थानीय स्वशासन, पंचायती राज वगैरह सब दोस्तों इसी में आता है। राज्य के बीच संबंध, निर्वाचन एवं अन्य महत्वपूर्ण जानकारी, संवैधानिक अनुसूची, अखिल भारतीय सेवाएं एवं चयन प्रक्रिया के विषय में सामान्य जानकारी आपको होनी चाहिए। अगला है सामान्य ज्ञान, जिसे बोलते हैं आप जीएस। सामान्य विज्ञान आती है इसमें, स्वास्थ्य एवं स्वास्थ्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारत का स्वतंत्रता संग्राम, अर्थव्यवस्था आती है, संस्कृति, भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार, जनसंख्या, पर्यावरण एवं नागरिक, एफडीआई, विश्व भूगोल, भारत का भूगोल, प्राकृतिक संसाधन, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व, करंट अफेयर्स, उत्तर प्रदेश की जो यूपी जीके जिसे बोलते हैं वो भी आ सकती है, दो से तीन नंबर। कंप्यूटर भी आता है दोस्तों, कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं एक दो से एक से दो। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, ये भी आपके क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो ये आपका हो गया पूरा जीएस का सेक्शन। अगला है थर्ड नंबर, ये भी आपका सौ नंबर का आता है, जिसे आप लोग बोलते हैं रीजनिंग। ये थर्ड में सॉरी मैथ दिया हुआ है, न्यूमेरिकल। फिर पहला है जैसे नंबर सिस्टम, दूसरा है सिंप्लीफिकेशन, फिर अगला है डेसिमल एंड फ्रैक्शन, फिर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जिसे आप लासा और मासा बोलते हैं, फिर अगला क्या है रेशियो प्रोपोर्शनल जिसे आप समान अनुपात बोलते हैं, percentage, profit loss, discount, simple interest, compound interest, Partnership, average, time and work, time and distance और जो आपका डीआई जिसे बोलते हैं, डाटा इंटरप्रिटेशन जिसे ग्राफ वाले क्वेश्चन होते हैं, मेंसोरेशन और अंक गणित संगणक और विशेषणकार और मिसलेनियस। इसमें आपके दोस्तों दो तीन क्वेश्चन और ऐड हो जाते हैं। अगले पे एक होता है प्रोबेबिलिटी, इसे प्रायिकता बोलते हैं, एक क्रमचय और संचय, ये दो क्वेश्चन आपके बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें हो जाते हैं, हमेशा पूछता है। एक बोलते हैं सेट थ्योरी, जो जो ये लास्ट वाला दिया है विविध, इसी में सारे तीनों टॉपिक कवर किए जाते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर अगला क्या आता है, खा नंबर, जिसे बोलते हैं आप हल्का फुल्का रीजनिंग भी काउंट हो जाता है। तार्किक जिसे वेन डायग्राम बोलते हैं, सिंबल रिलेशनशिप, एक को प्लस को माइनस लिखा गया, माइनस को प्लस लिखा गया, ये भी। फिर आता है आपका प्रत्यक्ष ज्ञान, रीजनिंग वाला होना चाहिए, शब्द रचना परीक्षण होना चाहिए, अक्षर श्रृंखला होनी चाहिए और डायरेक्शन होनी चाहिए। डायरेक्शन आपको पता होना चाहिए, डायरेक्शन के क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़े भी होंगे। आंकड़ों का तार्किक विश्लेषण होना चाहिए, अंतर्निहित भावों को विनिमय करना आपको पूरा रीजनिंग में आना चाहिए। रीजनिंग इसकी बहुत ही अच्छी लेवल की पूछी जाती है रीजनिंग। फिर क्या है इसमें अगला, मानसिक अभिरुचि। जैसे आप लोग सवाल देखे ना इस बार जेल वार्डन में पूछे गए थे बहुत ही बड़े बड़े टाइप के, कि आप रास्ते में जा रहे हैं, कोई क्राइम हो जाता है तो आप सबसे पहले क्या करोगे, उस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछेंगे इस बार। तो कौन कौन से क्वेश्चन है, कानून पे संबंधित हो सकते हैं, विधि का शासन संबंधित हो सकता है, समा समकालिक पुलिस मुद्दे पर हो सकता है, अल्पसंख्यक के मामले में हो सकता है, ये आपके सारे हो सकते हैं। फिर अगला खा नंबर इसी में आता है बुद्धिलब्धि परीक्षा। इसमें क्या क्या आता है, जैसे नंबर सीरीज जिसे बोलते हैं, श्रृंखला पूरी करना, समानता परीक्षण, वर्णमाला पर आधारित प्रश्न, वेन आरेख पर प्रश्न। इसमें दोस्तों टॉपिक बहुत सारे अलग अलग कर दिए, लेकिन आपने पढ़ा सब कुछ है, मेरे हिसाब से आपने सब कुछ पढ़ा है। इसमें क्या है, बिल्कुल अलग अलग कर दिया सब कुछ। जैसे हम लोग नंबर सीरीज पढ़ते हैं तो उसी में अल्फ़ाबेट सीरीज आ जाती है, नंबर वाले सीरीज आ जाते हैं, जिसमें बीच में ब्लैंक खाली वाला होता है, जैसे ए डैश बी, इसमें सब अलग अलग दे दिया, इसमें सब एक ही में होता है, हम लोगों ने एक ही में पढ़ा है। तो इसमें अरेंजमेंट, क्रम व्यवस्थित करना, तो अभी पढ़ चुके हैं आप लोग। फिर अगला गा नंबर है समरूपता, इसे एनालॉगिस बोलते हैं, सिमिलरिटीज समानता, डिफरेंस भिन्नता, जैसे जैसे नहीं पूछा जाता है शेर, गाय, बिल्ली, चूहा में सबसे अलग क्या होगा, ये उसको कहते हैं। खाली स्थान भरना, समुच्चय, समस्या का सुलझाना, ये भी आपके आते हैं। और दोस्तों क्या है इसमें बहुत सारी अवधारणा, और जल्दी बता देता हूँ मैं आपको, जैसे वो बोलते हैं कथन एंड निष्कर्ष वाले स्लॉगिज्म, ये आपको बहुत महत्वपूर्ण है। डिसीजन मेकिंग, ये आपके तीन से चार क्वेश्चन देता है। एक इनपुट आउटपुट, इनपुट आउटपुट ये भी तीन से चार क्वेश्चन देता है। रीजनिंग इसकी बहुत ही अच्छी लेवल की आती है, तो आप लोग रीजनिंग पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। रीजनिंग और हिंदी पे जिसने ज़्यादा ध्यान दे लिया उसका यूपीएससी बहुत ही आराम से पास भी हो सकता है। आप बहुत इजी मत समझिए, बहुत ही अच्छा पेपर आता है। 160 क्वेश्चन होते हैं, दो घंटे में करना सबकी बस की बात नहीं होती। एक क्वेश्चन आपको मात्र 50 सेकंड देगा, और कम ही देगा पचास सेकंड से। तो सोच सकते हैं आप कितना अच्छा लेवल है इसका। तो आज से आप लोग तैयारी में लग जाइए, तो आपका एग्ज़ाम पास भी हो सकता है अगर आप बिल्कुल सही से मेहनत करते हैं तो। ठीक है, फिर आपको सिलेबस पता हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल के साथ आज ही जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं आपको सारे इसी तरह के जितने भी नौकरी न्यू आती हैं मैं सारा वीडियो आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। ओके, धन्यवाद।